पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को आखिरकार आज जमानत पर रिहा कर दिया गया है। वह ऑर्थर रोड जेल से बाहर आ गए। उच्च न्यायालय द्वारा देशमुख की जमानत रद्द करने की सी बी आई की याचिका खारिज करने के बाद अनिल देशमुख बुधवार को जेल से बाहर आ गए। उन्हें नवंबर दो हज़ार इक्कीस में सौ करोड़ की कथित वसूली के मामले में गिरफ्तार किया गया था। यह किया गया था। आज तेरह महीने छब्बीस दिन के बाद जेल से रिहा हुए हैं। इसी श्रृंखला में अनिल देशमुख इनके nagpur स्थित निवास पर कार्यकर्ता द्वारा जल्लोष किया गया। ढोल बजाकर मिठाई खिलाकर कार्यकर्ताओं द्वारा जल्लोष किया गया है।
पार्टी के प्रवक्ता हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि आज जो रिहाई हो रही है उसका जल्लोष यहाँ दिखाई दे रहा है, कार्यकर्ता काफी उत्साहित दिखाई दे रहे हैं, क्या कहना चाहोगे आज?
ठीक है, जिस तरह से साल भर से आदरणीय अनिल देशमुख साहब को जेल में रखने का काम भारतीय जनता पार्टी के जांच एजेंसियों ने किया, लगातार इस बात को हमेशा हम बार बार दोहराते रहे कि सी बी आई हो या ई डी हो, ये तमाम केंद्रीय जांच एजेंसियों को पॉलिटिकली टारगेट करने के लिए काम करने का काम किया और तमाम जांच एजेंसियां अनिल देशमुख साहब पर एक भी आरोप को सिद्ध करने का प्रयास करने के बावजूद भी सिद्ध नहीं कर पाए। और जिस तरह से हाईकोर्ट ने अपने बेल ऑर्डर में लिखा है कि पूरी तरह से ये झूठा मामला था और किसी भी हालत में इसके बाद में अनिल देशमुख साहब को जेल में नहीं रखा जा सकता। और आदरणीय अनिल देशमुख साहब को जेल में रिहा होने के बाद में हम लोग पूरे विदर्भ के गांव में चप्पे चप्पे में जाकर भारतीय जनता पार्टी के षड्यंत्रों को खोलने का काम करेंगे और समझाएंगे लोगों को कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी ई डी और सी बी आई का दुरुपयोग कर रही है, तमाम विपक्ष के नेताओं को पॉलिटिकल टारगेट करने का काम करती है।
खुशी का मौके पर आप कार्यकर्ता नाचते गाते झूमते दिखाई दे रहे हैं, आप क्या कहना चाहोगे?
ये जो बी जे पी भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार द्वारा दमनकारी नीति है, उसका जवाब आज कोर्ट ने दिया है। और जो महाराष्ट्र की जनता इतने दिन से एक नेता को मिस कर रही थी, आज वो खुशी आपको दिख रही है। और जिस तरह की दमनकारी नीति, एक घर में सी बी आई की दो सौ बार रेड, दो सौ लोगों से पूछताछ, तीस से चालीस बार रेड पड़ी है, ये उसका जवाब कोर्ट ने दिया है आज।
तो जल्लोष होते दिखाई दे रहा है, काफी उत्साह कार्यकर्ताओं में है और आखिरी निर्दोष है, निर्दोष रहेंगे ऐसा भी यहाँ कार्यकर्ताओं द्वारा कहा जा रहा है। आप देख पा रहे हो कि खुशी का ठिकाना यहाँ कार्यकर्ताओं का नहीं रहा है, एक उत्सव दिवाली की तरह उत्सव मनाया जा रहा है, ऐसा भी कुछ कार्यकर्ताओं का कहना है। कैमरा पर्सन अमोल तुपसरे के साथ Kshitija Deshmukh, B C N news, Nagpur.